हलो मित्रो आगना वीडियो मा अपने बात करी सु जे रेंड अने प्रेजेंट पार्टीसीपल मी से मित्रो वीडियो नी शर्वात करता पहला माफी मांगीलों के चल्ला आट फड़यामा एक पड़ वीडियो ना नाखी सके उनुकारणा है के घर मा तोड़ू मेडिकल प्रॉप्रम सता पाण अवयब दू बराबर छे मित्रो मगज मा प्रशन ही थाए कि जेरेंड अने प्रेजेंट पार्टीसीपल छेया सू मित्रो जेलोको कॉंपेटिशन एक्जाम नी तयारी करे रहा छे जेलोको इंगलेश नी अलग अलग परिक्साओन नी तयारी क कर रक चेनुकारण एक जेम आपने गुजलाती मा पॉण एकज वाके ने अलग अलग बंधारन साथे बोली शकाई छे इटले आधना वीडियो मा अपने डीटेल मा समझी सू के जेरेंड अने प्रेजेंट पार्टीसीपल खरेकार छेया शू तो मित्रो जेलोको नवा अश जे लोगो पहली वकट मारा चैनल नो वीडियो जुए शेमने विननती करीस के प्लीज मारा चैनल ने सब्सक्राइब करो जोड़े आपेला गटेडीना बटन ने दबाय रहको जो तमने मारा भणानी स्टाइल गम है जो तमने के नव सिखो तो आने तो ज़ प्लीज मारा च सुते नी डेफिनेशन जुए लिए वेन वर्ब टेक्स प्लेश ओफ नाउन इन सेंटेंस इक मीं वर्ब कंसी प्लेश ओफ सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट इस खोल जेर्ण स्टांश जेहरे कोई वर्ब एल्लेके करी आपवाद नाउन नी जग्या लेले लेले कोई एक व् मा ईह है जहारु सभजेक्र ना स्थाने आभे कांतो अब्जेक्र ना स्थाने मा आवे लिभर उत एक प्राथ कि अगतूा Speos तमने माहीत ही वह जो ये parts of speech नी, parts of sentence नी, tenses नी बावत, parts of speech माँ noun, adjective, adverb, verbs, interjection, articles, अब दो तमने जानता हाओ तो जेरेंट तर समझ वह माँ तमने आसानी रह से, तमने जो आमा confusion माई का तो ना कमरोई सेज़े, चींता ना कर सो, आपनी चैनल पर basic English grammar माँ parts of speech वी से दर्सा हमा आउशे, tenses नी playlist माँ बद्धा कार वी से दर्सा हमा आउशे, नी चैनल वीडियो description आपूशे, जेने पर confusion होई, सीखवा माँता होई, तमने जेने सीखी सकोशे, बावर, आवे, तो आपने वर्ब नी चौती फोर्म, एडले के ing form नो उप्योग कया काण मा कड़िये, जेने आञे आपने वर्ब नी चौती फोर्म मा उप्योग एग उप्योग करों, ज्यारे ज्यारे तमी वर्ब नी चौती ऐखतेवर्भ वास्ति अंग कोई काले 9 yang वस्तु आजए इन सबस्तों आधा में जा रखतेव हाथ और को ери्छ वस्त फोम नहीं कोई चाल्वन बाख्यों आने आम अ़िए वर्ब ओस्तु आधानों ङाद रिख केसरी का राक खर नवाक्यों आ हमा स्भी रहाたभ ने में पहला एक helping verb सौ टका आयू जो से जारे जारे तो एक continuous tense मा कोई भाकिय बनाऊँ सो त्यारे में पहला एक helping verb सौ टका हाजर ह से तमें helping verb सिवाय बाई continuous tense नो कोई बाद ही बनाई जिना सको इस structure अखता थी बाबर आये पस्तु मगरज मा याद रख जों क्या हम कह उश्ट तमने आगल कह पर से अबे आपने कोई पर एक नॉर्मल सेंटेंस नी वाद करिये तकला तरी है नॉर्मल सेंटेंस मां कोई भी नॉर्मल सेंटेंस हो एनी वाद करिये तो इंगलीश मां कोई पर नॉर्मल सेंटेंस ना वाक्ये नी रचना एनू फॉर्मेशन करिदी थाई छे इंगल्श मा सव परतम सब्जेक्ट मुकवा मां एछे। आ इनु स्टांडर्ड फ़ोरमेशउन अप नमाने इंगल्वीत माक्यों बनावा माहा आवेचे। आपने आगल बात करी के continuous stance मा वर्पनी चौती फोम नौ उपयोग थाई शे बाबर तो एना अमुक बदान जुलिये आ नौर्मल सेंट शेक्टर जबाबर आपने continuous stance मा के निते वाक्यों बनायाई शे He is singing a song. They are dancing in a party. She was playing football. He will be sleeping now. आपने जाने शे मित्रों जे मा अपना आगल बात करी के continuous stance कोई नौर्मल वाक्यों तम्हें बनायाऊ सो तो तो से main verb वत्ता आई एन जी आऊ से वावर ले sing वत्ता आई एन जी आयो आपने जाने शे इस helping work चे आर वाज विल बी आवदास शे helping work चे तो आतो आपने वाद करी साली एक नौर्मल स्ट्रक्चर नी एक नौर्मल कंटिनेस सेंस ना structure नी वाद करी आपने जो आपना व्याख्या पर जीए तो आपने व्याख्या सुकेशे कि आएक नौर्मल प्रकारणाओ वाक्ये ने थी ने जो नौर्मल प्रकारणाओ वाक्ये होले तो यह नू बंधायाण सो csak सब्जेक्ट बने सब्जेक्ट बने सब्जेक्ट मूं स्थां मुझायाकू से600 तो अवे जेरेन ने समझी आपने उदाहार से दाखला तरीके उँखाऊं आपने बद्ध आ वाक्य थी वाक्य भसे कि स्मोकिंग इस इंजिरियस तो हैल्थ कातो स्मोकिंग इस इंजिरियस जो आ तमें जुवा जाओ तो स्मोक वत्ता आई एंजी नू उप्योग थे बाबर इतले आ वर्वनी चौती फॉर्म नोप्योग थे तो आ गंटीनिस टेंस छे मगट मा प्रश्न प्रहलो एक अगो जुए क्या गंटीनिस टेंस छे तो तमें जुवा जाओ तो आपने आगण जुई गया कि नॉर्मल कोई पने आ गंटीनिस टेंस ना वाक्येनू क्यों भर्व सिर्वात टेरी शे वाबर स्मूक वट्ता अईएनजी आ तो smoking की सरुवात तो आ नॉर्मल प्रकार नू मुं प्रकार नूं वाक्ये नथी तो आपना जेरेण नी व्याक्या जुई ये तो सु क्या शे ज्यारे कोई वर्ब सु करे subject का तो object ना स्थान भावेश तो आ वक्यमत्त में ध्यानती जूसो तो subject सुछे smoke वत्ता ing वले वर्ब चे पण सु बनियाईचे एक subject ना स्थाने आवेशे इल्ले आतो subject थेग्यू smoke वत्ता ing पची सुछे ease चे आईसु थेस थायूँछे ease ये mean वर्ब बनियूँछे और injurious ये थेगरू object ना स्थाने तमें आपने व्याक्या जूई जहरे जहरे कोई वर्ब नी चौती फोर्म वर्ब वत्ता ing नी फोर्म कातो subject ना स्थाने आवे कातो object ना स्थाने आवे ये वा प्रकार्ना वाक्यों हम्मेशा के वावे जहरेंड वाक्यों जहरेंड वाक्यों तो ये आपने आसानी पी जूई सकिये शे कि smoke वत्ता ing एक वर्ब एसु करिए नावन नी जग्या लेली दी एक वर्ब subject नू स्थान देली दू ये आप्रकार्ना वाक्यों ने जहरेंड वाक्यों के आवावे बीजो एक्जाम्बल जूए के he likes singing तो मगजमा सहुत्ती पहलों प्रश्णा एथ हो जूए के शू आ continuous sense नूँ वाक्यों छे अवे आपने आगर जूए continuous sense नूँ वाक्यों बनावत है सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट तरीके बनावा में जहरे जहरे में वर्ब होए ये आगर एक helping वर्ब आवे ये बे महत्वनी बाबत जानवा जीवी छे continuous sense नूँ वाक्यों बनावत है तो आ continuous sense नूँ वाक्यों छे आपने sing वत्ता आ इन जी पहला कोई helping वर्ब जूई सके छे वी जी वस्तु के आ सब्जेक्ट वर्ब अने ऑब्जेक्ट ना रूल ने फॉलो करे छे सब्जेक्ट वर्ब ही छे पर आई ऑब्जेक्ट ना स्थाने नाउन नती ये तो वस्तु छे एक वर्बट छे आपना जयरेड नी व्याख्या सब्जेक्ट वर्ब आफ़क्ट वर्ब वर्ब वत्ता आई रूलो चे पहलो वाक्य मारीआते सब्जेक्ट वर्ब आफ़क्ट वर्ब शे खेवलो यहले ही सब्जेक्ट लाइक्स व्र्ब और शिए अभज्ट बनेगों नावन तरिल वाट्या आलाइक फोटोग्राफिंग नेचर आई शब्जेक्ट मैं वर्ब क्या हम फोटोग्राफी मीन वर्ब नती आगर सू नती हेल्पिंग वर्ब नती वत्ता आ जी स्टांडर्ड कंट्यून स्टेंट्स नूँ फॉर्मिशन चेना पोलो नती करतू अब आए आ आई आई गयू लाइक आई गयू तो ऑब्जेक्ट ना स्थाने एक वर्ब आयू गयू बत्ता आए एंजी साथे ले सू धै गयू एक सू बणिगव जेर्ण बणिगवशन याा रगत जो मिध्रों जेर्ण ना वाक्यों मा वर्ब नी चोथी फोंब का तो नॉलन का तो, I enjoy sleeping a lot, I, subject, enjoy, शुछे, वर्ब छे, शौप वत्ता आइएंजी, object ना स्थाने आईउ, का तो, sleep वत्ता आइएंजी, object ना स्थाने आईउ, या सुछे, आ प्रताना वात्ते ने जे रहेंगे आएंगे, बावर, आगल वद्धिये ने वात करिये, present participle, present participle, इतले सु, य ये, when a verb acts as adjective in sentence, it means, it gives some extra information about noun or pronoun, it becomes present participle, मित्रो, आगल जेरेंड मां सु गतू के, एक verb नी चौती फोर्म सु करेशे, subject नी स्थाने, आगेशे, का तो, object ना स्थाने, आगेशे, present participle, कोई वाक्या शे, क्या रहें सु को, ज्यारे, वर्ब नी चौती फोर्म, आमापण वर्ब नी चौती फोर्म अचासे, या अतिरिक्त माहीती आपेशे, का तो, कसु वधारे, विशेष्ता दर्सावेशे नी, इवा प्रकार्ना शब्दों ने केवाई छे, adjective, तो, present participle मा सु थाई छे, वर्ब नी चौती फोर्म, अजेक्टिव बनी जाई छे, लेकि, ए नाउन का तो, प्रोनाम विशे, अतिरिक्त माहीती आपेशे, वर्ब नी चौती फोर्म, बराबन ए प्रकार्ना वाक्यों, present participle वाक्यों केवाई छे, अने याद रग जो मित्रो present participle सिखा माटे पन, तमने, parts of sentence, parts of speech, tenses, आब दननों मौलेज होई तो, तमने तरत ख्याल आई जेसो, अई पन, वर्ब नी चौती फोर् अबजेक्ट वर्ब नू उप्चियों के थाइशे, तरिक एक उधार जुय हों काऊं, he jumped from a running train, अवे याने break करी, शू आन्नॉर्मल continuous stence नू वाक्यों चे कहें हों, कि ही run बत्ता ing आवेशे, अन्नॉर्मल continuous stence नू वाक्यों चे, तो continuous stence नू बाक्यों होआ माटे, बे बाब स्पब्जेक्ट वर्भ पफची अब्जेक्ट पढ़ी भरल बर्बोस्द अन्यी पश्व आएंग ती जोडए श yay अनि तो आसो कर शे पहलो रूल ब्रेक कर शे कि आ नॉर्मल प्रक्रावन बागे लाती कि अहीं वर्व बत्ता आ आएंग नी फॉर्म ऑब्जेक्ट ना स्थाने आए बिली जोसते लिए ए जेरेंड शे है अब जेरेंड माटे अपणे सुन नियम शे ए आपजेक्ट ना स्थाने आ पाशी ज Suzanne Okay पाशी चे फ्रॉम के वा रनीग ट्रेन ing train बूसी के वा धीफ गाज गयं में एक वाक्त्र्ण मा सजनु ब्लावे um पाफ स्जर्ट्र honesty ल्यांजी अब्जेक्ट रूर्ट ल्या दो क्छमें खीरवर्ब॥ व्याक्षे ने ध्यानती समझो के जारे कोई वर्ब है लेके वर्बनी चौती फॉर्म एक एड्जेक्टिव तरीकें काम करें नो मतलब एक नाउन का तो प्रोनान जिसे अतिरिक्त माही तिया पे इवा प्रकार्ना वाट्यों ने के वाई चे प्रिजेंट पाटिसिपल तो ज वर्बनी चौती फॉर्म सीवाई बनाएगे तो आप वाख्य कही रिते बनसे थासे ही जंट फ्रोम ए ट्रेन थी कुदको मार्यों बराबर चे त्यां सुथी तो आप वाक्य नॉर्मल वाक्य बने चे नॉर्मल स्ट्रक्चर फॉलो करे चे पर जहारे उन रनिंग मूंकी द आप ट्रेन विसे श्या लि बाइस करे ट्रेन वबनाती तुर मुर्म वे technical venue बनावर कि आप परी शोण दो कि ऐसाल की कही अस्या RS वाख्ये बनावर खोरे सुथी बर्बनी चौति फोर्म, नावन वी से अतिरिक्त महीति आपे लेकि अड्जेक्टिंग नो भाग भज़ए तो ट्रेन वी से अपड़ाने कई और शब्ट है जे अतिरिक्त महीति आपे छे, रन बत्ता आए जी, बर्बनी चौति फोर्म, याद रख्यो, कि मित्रों कोई वाक् नाउन का तो प्रूणान विसे अतिरिक्त माहिती आपे छे त्यारे ए वर्ब रहतू नती ए बनी जाए छे अज्जेक्टिव अने ए प्रकार ना वाक्यों ने केवाई छे प्रेजेन पाती से खेलाएगो अवे गणा बधा चेलोको इंटर्मीडियेट लीवल पर चे ए बोलोको मने प्रस्ण बोचे के अमे घणी वखते आवा वाक्यों पन जोया छे के अब प्रकार ना वाक्यों नी शू क के वाए? तो आप प्रकार ना वाक्यों ने इन्फिनिटिव के वाँ है अने आगला प्रकार ना आपको पर मावन Пррь में यहें चाहिं विजो उधान जो ये दाखला पदी क्यों कहूं, He shot flying bird, वावर, He shot flying bird, यहने उड़ता पक्षी ने shot करियो, वूड़ता पक्षी ने shoot करियो, वावर, अवे, यहने, शूत बनी गाई छे, शूत बनी गाई छे, शूत नो पास ते गिए shot, यह वर्ब छे, वावर, अन्य बर्ड, बर्ड सू छे, एक ऑब्जेक्ट छे, पर के वो बर्ड छे, flying bird, बर्ड विसे, कयो यह वो शब्द छे, अतिरिक्त माहिंतिया पर छे, वर्ब नी चौती फॉर्म, जो एजेक्टिवन काम करे, तो यह सू बनीगाई छे, present participle बनीगाई छे, आ प्रकार्णाव बात क्या present participle छे, वीजू एक छलू उदान जोए, I caught him, going through my terrace, अवय आने ब्रेक परिये, शू वावर, नॉर्मल कंटिनूस्टेंस नू बात क्ये छे, आवर, subject छे, caught, verb छे, him, नॉर्मल स्रेक्चर ने, वोलो करे छे, subject पछी, वर्ब पछी, object हो जे, subject पछी, नॉर्मल सेंटेंस मा इंजी सरुपमा हो जे, caught, ये आएंजी सरुपमा नाथी, शू आ जेरेंड इशे, जेरेंड नी, कातो ये subject ना स्थान आवे, तो शू आ जेरेंड छे, I, अपनाने subject मली गोज, caught, ये वर्ब पर मली गोज, him, जेना पर क्रिया थी दीशे, ये हम में सा एक object होई तो subject ने मली गोज, तो आज जेरेंड प्रकार नो वाक्या पड़ता थी, हम जो ध्यानती समझो, I caught, him, मैं एनने पकड़ियो, going through my terrace, बाबर, him भी से, एनने पकड़ियो तो करो, पड, him भी से, एनन भी से, कईो एवो शब्द छे, अतिरिक्त माहिती आपे छे, एनने पकड़ियो, एनने terrace पर ती जत्ता पकड़ियो, Go वत्ता-im वर्बनी 4. someone, him भी से अतिरिक्त माहिती आपे छे एत्या माहिती सूझे, कह difाबर, जत्ता वस्त्तु जे छे, वर्बनी 4. हिम भी से प्रोणावन भिसे अतिरिक्त माहिती हाबर, यह थे अद्जेक्टिव वनी आई छे, अने एना कारणे आ प्रकार ना वाक्यने present participle केवाई तो मित्रों याद रख जो आ अधा जेरेंड अने present participle साधा वाक्यों मा तमे वर्बनी चोतिफों नूपयों continuous tense मा करोशों पड़ कोई वाक्य जेरेंड माँ चेवों क्यारे करी सके ही वर्म निया याय ऊङरे अड़िक água धिलाँकै। चैणि चैणि आगणों मतलब प्रियों कहा जाए तोर मली हम गला सいた इन्फिनिटीव अने पास्ट पार्टी सीकल साते त्यां सुधी धन्यवाद